हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों अगर आप एक शॉर्ट क्रिएटर हैं, आपकी शॉर्ट वीडियो पर 0 व्यूज आता है, 100 200 500 पर रुक जाता है, 1K 2K तक चलता है वीडियो, उसके बाद फ्रीज हो जाता है, shorts viral नहीं हो रहे हैं, आपका दिमाग खराब होता जा रहा है, काफी मेहनत कर लिया, बहुत सारे ट्रिक इस्तेमाल कर लिए, लेकिन कोई भी शॉर्ट वायरल नहीं हो रहा है, चैनल ग्रो नहीं हो रहा है। पहला चैनल ग्रो हो रहा था, अभी डाउन भी हो चुका है। तो यार इस वीडियो को पूरा देखिएगा और ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा साइड में स्क्रीन पर प्रूफ देखिए। तो यहां पर दोस्तों मैं आपको एक चीज दिखाना चाहूंगा। यहां पर आप देख सकते हैं, मैंने दोस्तों एक अपने सेकंड यूट्यूब चैनल पर, मेरा एक और चैनल है, मैं उसको हाइड करके रखा हूं अभी। तो यहां पर मैंने एक शॉर्ट वीडियो को अपलोड किया था केवल प्रैक्टिकल के लिए, क्योंकि मैं प्रैक्टिकल करता रहता हूं, आपको कुछ नया बता सकूं, आपके लिए ट्रिक ला सकूं, इसलिए मैं कुछ प्रैक्टिकल वगैरह करके देखता रहता हूं। तो यहां पर थोड़ा सा नजर डालिए, 12 अक्टूबर 2023 को मैंने इस शॉर्ट वीडियो को अपने चैनल पर अपलोड किया है। काफी बड़ा वीडियो दोस्तों आप देख सकते हैं, 54 सेकंड का है। और यहां पर आप देख सकते हैं मात्र 49 दिन हुए हैं इस वीडियो को अपलोड किए हुए, 8 मिलियन दोस्तों इस पर 80 लाख व्यूज इस पर अभी तक हो चुका है। 1 ऑफ 10 पर दोस्तों ये वीडियो रैंक कर रहा है, आप खुद दोस्तों देख सकते हैं। और यहां पर देखिए 87% CTR है, मतलब 2 लाख से ज्यादा इस पर जो लाइक हो चुका है। मैं आपको दोस्तों बताना चाहूंगा, मैंने इसके अंदर ज्यादा कुछ नहीं किया है, मात्र 2 ट्रिक का इस्तेमाल किया है। केवल 2 काम आपको करना है, आपका शॉर्ट्स 100% वायरल हो जाएगा भाई। आपके 0 व्यू 100 200 1K 2K पहले वीडियो आ रहे थे, व्यूज जो है अभी रुक गए, वो सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएंगी। यहां पर आप डिस्क्रिप्शन भी चेक कर सकते हैं, ज्यादा मैंने कुछ डिस्क्रिप्शन नहीं लिखा है। काफी सारे क्रिएटर बोलते हैं कि भैया डिस्क्रिप्शन में जो है टैग वगैरह लगाने से आपकी shorts viral होती हैं, ये आपकी सबसे बड़ी मिस्टेक है। तो दोस्तों आपको मैं 2 ट्रिक तो बताऊंगा ही, लेकिन उसके साथ में मैं आपको कुछ गलतियां भी बताऊंगा। आप बहुत बड़ी मिस्टेक कर रहे हैं दोस्तों अपने चैनल पर। ऐसे बहुत सारे क्रिएटर हैं जो अपनी शॉर्ट्स को वायरल कर रहे हैं क्योंकि वो वही गलती नहीं कर रहे हैं। सारी चीजें सही से करेंगे तो आपके भी shorts viral होंगे। हमारा क्यों हो गया भाई, हम जो है गलती नहीं कर रहे हैं, तो आप वो गलती कर रहे हैं, जो गलती कर रहे हैं उस वजह से आपका shorts viral नहीं हो रहा है, तो वो गलती भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को दोस्तों आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो को देखना है। अगर आप एक शॉर्ट क्रिएटर, शॉर्ट वायरल नहीं हो रहे हैं, 100% आपके जो शॉर्ट्स हैं आज यहां पर वायरल होने वाला है। अब दोस्तों बिल्कुल भी देरी मत करिए, फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके देखो, सब्सक्राइब आपको करना पड़ेगा, आपके लिए मेहनत करते हैं और आप ही का चैनल है, हमारा क्या है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को फटाफट से आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को यहां पर जो स्टार्ट कर लेते हैं। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया है कि मैंने इस वीडियो के अंदर 2 ट्रिक का इस्तेमाल किया है। दोनों ट्रिक का काफी ज्यादा आसान है, उसको आप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और कुछ गलतियां हैं जो आप दोस्तों वीडियो के अंदर कर जाते हैं, इसीलिए आपकी shorts viral नहीं होते हैं। तो मैं आपको पहले कुछ गलतियां बताऊंगा, उसके बाद जो भी मैंने इसके अंदर ट्रिक लगाया है वो मैं आपको बताऊंगा। उन दोनों ट्रिक्स को आप इस्तेमाल करके दोनों चीजों को समझने के बाद आप भी अपने शॉर्ट्स के अंदर उससे जब अप्लाई करेंगे, लगाएंगे, आपके शॉर्ट्स भी यहां पर जो है इजीली वायरल हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि क्या मैं इसके अंदर जो ट्रिक लगा रहा हूं और कौन सी वो गलतियां हैं जो आप दोस्तों करते हैं। गलतियां बताने से पहले मैं आपको कुछ इसका जो एनालिटिक्स है वो यहां पर दिखाना चाहूंगा। 49 दिन पहले मैंने इस वीडियो को अपलोड किया है, 8 मिलियन दोस्तों इस पर जो व्यूज है वो यहां पर अभी हो चुका है। नीचे दोस्तों अगर बात करें आप दोस्तों देख सकते हैं यहां पर जो 80,000 के करीब इस पर जो है रियल टाइम अभी व्यूज आ रहा है।
अभी मॉर्निंग के टाइम में ज्यादा हो जाता है, मैं इस वीडियो को रात में शूट कर रहा हूं तकरीबन 12-1 बजे के आसपास में, तो ये जो ग्राफ है वो सुबह के टाइम में ज्यादा उठता है, ठीक है ना। तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं शॉर्ट फीड से व्यूज आ रहा है, यूट्यूब सर्च से भी यहां पर कुछ व्यूज जो हमें देखने के लिए मिल रहा है। यूट्यूब सर्च से भी आपकी शॉर्ट वीडियो पर व्यूज आता है, उससे आपकी वीडियो को बूस्ट मिलता है। देखो शॉर्ट फीड में वीडियो जाना जो है बंद कर सकती है, बंद हो सकती है, लेकिन सर्च में दोस्तों एक बार चली जाती है आपकी वीडियो तो वो कभी भी यहां पर जो नहीं रुकती है, उससे आपकी वीडियो के अंदर बूस्ट मिलता रहता है, ठीक है ना। तो ये वीडियो को सर्च में कैसे लाते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा और सारी चीजें आपको मैं जो है बताने वाला हूं। अगर दोस्तों हम रीच की बात करें तो यहां पर थोड़ा सा रीच पर नजर डाल लीजिए। ये दोस्तों एक मेन चीज होती है, ये गलती आपको नहीं करनी है। मैंने आपसे बोला था मैं आपको कुछ गलती बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको ट्रिक बताऊंगा कि आपको अपनी वीडियो के अंदर आपको आखिर करना क्या है, कैसे आपका shorts viral होगा। तो यहां पर दोस्तों आप देखिए, सबसे पहली चीज जो है आपको क्या गलती नहीं करनी है, आपको हमेशा अपनी वीडियो का जो ऑडियंस रिटेंशन है वो खराब नहीं करना है। अगर आपने एक बार वो खराब कर दिया, आपका शॉर्ट दोस्तों जिंदगी में वायरल नहीं हो सकता। आप कितना भी मेहनत करते रहिए, ऑडियंस रिटेंशन खराब हो गया, आपका वीडियो कभी भी वायरल नहीं होगा। और यही दोस्तों आपकी सबसे बड़ी यहां पर जो मिस्टेक हो जाती है। तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि ऑडियंस रिटेंशन के लिए दोस्तों ये जो पॉइंट है आपको हमेशा ये वाला चेक करना है। तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं how many choose to view, दोस्तों यही मेन चीज होती है वीडियो के अंदर। अगर एक बार ये आपने खराब कर दिया, आपकी शॉर्ट्स यहां पर वायरल नहीं होगी। आप अपनी वीडियो के अंदर जाकर देखिएगा, आप गलती क्या करते हैं, घिसा पिटा उल्टा एकदम से घंटा एकदम बिल्कुल कचरा वीडियो अपलोड करते जाते हैं, जिसके अंदर दोस्तों ऑडियंस को मतलब देखने वाले को इंटरेस्ट नहीं आता है और वो आपकी वीडियो को स्वाइप करके निकल जाता है। जैसे आप कोई भी शॉर्ट वीडियो देख रहे हो इस तरह से यूं स्क्रॉल करके आपके सामने कोई वीडियो आया, ठीक है ना, अब आपको उसमें जब इंटरेस्ट नहीं आएगा, चाहे आप ही अपने ऊपर ले लीजिए ये जो मतलब उदाहरण है, तो आप भी स्क्रॉल उसे कर देंगे। और वही दोस्तों गलती है जो लोग करते रहते हैं, आपकी वीडियो को लोग स्क्रॉल करके निकल जाते हैं। आपको वीडियो को इंटरेस्टिंग बनाना है, ऑडियंस रिटेंशन मतलब उस वीडियो के अंदर कुछ ऐसा डालना है, ऐसा आपको कोई भी मसाला डाल दीजिए उसमें जो है, ताकि लोग उसे पूरा वॉच करें। तो आपको अच्छा बनाना है, अच्छा तभी बनेगा जब आप उसके अंदर वॉइस अच्छी डालेंगे, ऑडियंस और एडिटिंग अच्छी होगी, उसके अंदर क्वालिटी होगी वीडियो के अंदर, सारे बैकग्राउंड म्यूजिक वगैरह का इस्तेमाल करेंगे, तो तब आपका ऑडियंस रिटेंशन बढ़ता है। तो वही चीज ये जो यहां पर जो ऑप्शन है वो यहां पर दर्शाता है how many choose to view, ठीक है ना। तो कितने लोग आपकी वीडियो को रुक रहे हैं, आपकी वीडियो को देखकर वॉच कर रहे हैं, और कितने लोग स्वाइप कर रहे हैं। तो यहां पर इस वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन बहुत अच्छा था, इसीलिए ये जो मेरा वीडियो है वो यहां पर वायरल हो गया। यहां पर आप देख सकते हैं 85%, अगर 100 लोगों के पास मेरा वीडियो गया तो यहां पर 85 लोगों ने उसको रुक कर देखा है और केवल 15 लोगों ने यहां पर जो स्वाइप कर दिया है। तो मेरा ऑडियंस रिटेंशन बहुत अच्छा है, इसीलिए लोगों ने यहां पर मेरी वीडियो को रुक कर देखा है और यहां पर पूरा वॉच किया है। इस वजह से मेरा जो शॉर्ट्स है वो यहां पर वायरल हो गया है। तो ये गलती आपको दोस्तों बिल्कुल भी नहीं करनी है। नया क्रिएटर हमेशा दोस्तों उल्टा सीधा वीडियो डालता है, किसी का उठा के डाल दिया, मतलब बेकार वीडियो बना दिया, इस वजह से आपके जो शॉर्ट्स हैं वो यहां पर वायरल नहीं होते हैं। अब आप में से काफी सारे लोग कहेंगे भैया मतलब सर जो है हम तो बहुत अच्छा वीडियो बनाते हैं, हमारा क्यों नहीं वायरल होता है।
अब आप बहुत बड़ी गलती करते हैं क्योंकि आप ट्रिक का इस्तेमाल नहीं करते हैं। अब कौन सा मैंने दोस्तों इसके अंदर ट्रिक लगाया है ताकि आपके भी shorts viral हो जाएं, तो चलिए दोस्तों आपको उस ट्रिक को यहां पर जो है सबसे पहले यहां पर बताते हैं। तो यहां पर मैं थोड़ा सा बैक आ चुका हूं, ये वही वीडियो है। अब मैं चलूंगा दोस्तों इसके एडिटिंग वाले ऑप्शन के अंदर। सबसे पहली चीज दोस्तों आपको क्या करनी है, जब भी दोस्तों आप अच्छा वीडियो बना रहे हो, देखो अच्छा तो आपको बनाना ही बनाना है, ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करनी है। अब इसके अंदर क्या ट्रिक लगाया है, इस वीडियो को दोस्तों बहुत ही अच्छे तरीके से अपलोड किया गया है, केवल अच्छे तरीके से यहां पर अपलोड किया गया है। वीडियो अच्छा बना है, अपलोड भी अच्छे तरीके से किया है। अपलोड करने का पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में नहीं बता सकता क्योंकि वीडियो काफी ज्यादा लंबा हो जाएगा, लेकिन इसके अंदर क्या ट्रिक छुपी हुई है वो मैं आपको इस वीडियो में बता सकता हूं। लेकिन दोस्तों आप अपलोड करना अगर सीखना चाहते हैं, आपको जानना है कि कैसे वीडियो को 2024 के अंदर एक सही तरीके से शॉर्ट वीडियो को अपलोड किया जाता है जिससे आपके shorts viral हो जाएंगे, तो यहां पर दोस्तों मैंने एक कंप्लीट ट्यूटोरियल, एक पूरा वीडियो बारीकी से यहां पर बना रखा है। उस वीडियो का लिंक दोस्तों मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, चेकआउट उसे जरूर करिएगा। इस वीडियो को वॉच करने के बाद, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद उसे जरूर से यहां पर देखिएगा, और एंड स्क्रीन पर आई बटन में भी लगा दूंगा, यहां पर पूरा उसे देख लीजिएगा। पूरा प्रोसेस आपको मैंने बताया है, वायरल करके उसमें दिखाया है मैंने लाइव प्रूफ, ठीक है ना। तो यहां पर आप थोड़ा सा नजर डालेंगे, इसका जो टाइटल है वो थोड़ा सा अच्छे तरीके से लिखा गया है। अब अच्छा इसमें क्या है, एक तो यहां पर तो हैशटैग शॉर्ट्स का इस्तेमाल किया गया है। मैंने आपसे बोला है, हमेशा मैं बोलता हूं टाइटल के अंदर हैशटैग अच्छे तरीके से इस्तेमाल करिए। एक दोस्तों हैशटैग ट्रेंडिंग इस्तेमाल किया है, एक यूट्यूब शॉर्ट्स का इस्तेमाल किया है, और एक दोस्तों जो टाइटल है ना वो काफी ज्यादा किलकी लिखा गया है, आसमान से गिरा चॉकलेट। भैया आसमान से आखिर चॉकलेट कैसे आ सकता है? तो ऐसे ही कुछ आपको जो है थोड़े चटपटे आपको टाइटल लिखने हैं अपनी वीडियो के अंदर, ताकि लोग देखते ही उस पर क्लिक कर दें। तो ये पहला काम दोस्तों आपको करना है, ये पहली ट्रिक है। इसके अंदर टाइटल सही से लिखा गया और हैशटैग प्रॉपर इस्तेमाल हुए हैं। इससे जो वीडियो है ना मेरा शॉर्ट फीड में गया है। एक तो शॉर्ट फीड के लिए मैंने ये वाला काम किया है, एक यूट्यूब सर्च के लिए मैंने दोस्तों इसमें काम किया है, वो क्या किया है और आप उसमें क्या गलती करते हैं ये थोड़ा सा देख लीजिए। तो यहां पर मैं चल दूंगा मोर ऑप्शन के अंदर, और यहां पर थोड़ा सा आप देख सकते हैं एक हैशटैग शॉर्ट्स का इस्तेमाल किया, शॉर्ट का ट्रेंडिंग यूट्यूब शॉर्ट्स। जो टाइटल के अंदर मैंने हैशटैग डाले वही मैंने टैग के अंदर डाले हैं, लेकिन मैंने यहां पर हैशटैग नहीं लगाया है। कुछ लोग क्या गलती करते हैं, मैं आपको बताना चाहूंगा कि हैशटैग लिखते हैं ऐसे और शॉर्ट्स लगाते हैं और यहां पर टैग्स में उसको डाल देते हैं, ठीक है ना। टैग में आपको हैशटैग नहीं लगाना है, ये आपकी सबसे बड़ी मिस्टेक है, तो ये कभी भी गलती मत करिएगा, ठीक है ना। और दोस्तों एक मैंने वायरल शॉर्ट्स लगाया है कॉमेडी वीडियो, क्योंकि मेरा कॉमेडी से रिलेटेड था, और जो भी आप टैग डालो वो अपनी वीडियो से रिलेटेड जरूर से यहां पर जो है डालिएगा। टिकटॉक वीडियो मैंने डाल दिया क्योंकि ये लोग सर्च करते रहते हैं, कार्टून वीडियो मैंने डाल दिया है, तो ये मेरा सर्चेबल में गया है थोड़ा सा, और वहां से मेरी वीडियो को थोड़ा सा बूस्ट मिला है। एक और मुख्य चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, जब भी आप दोस्तों वीडियो बनाए तो पहले चेक कर लीजिए कि आपकी जो वीडियो है उसका कैटेगरी आपको क्या रखना है, किस कैटेगरी में आपका वीडियो आता है। मेरा जो वीडियो है ना एंटरटेनमेंट आता है, तो मैंने यहां पर जो एंटरटेनमेंट सेलेक्ट किया हुआ है। काफी सारे लोग अभी के टाइम में क्या करते हैं कि पीपुल्स एंड ब्लॉग यहां पर जो है उसमें कैटेगरी को लगा देते हैं, वो भी आपके सबसे बड़ी मिस्टेक हो सकती है, ठीक है ना। बाकी तो वो सारी कैटेगरी में चल जाती है, लेकिन आपको सही से अगर अपने चैनल की सेटिंग करनी है तो उसके लिए आपको जो है सही से कैटेगरी भी सेलेक्ट करनी होगी। तो ये सारी चीजें मेरी ठीक थी।
कैटेगरी ठीक है, टैग मैंने इसके अंदर लगाया यूट्यूब सर्च के लिए। उसके बाद थोड़ा सा बैक आते हैं तो मैंने क्या किया, एक यहाँ पर टाइटल को कॉपी करके इसमें भी डाल दिया इसके डिस्क्रिप्शन में। तो जो हैशटैग है वो डिस्क्रिप्शन में आ गए। ऐसा नहीं कि आपको भर भर के हैशटैग लगाने, भर भर के इसके अंदर टैग डालने डिस्क्रिप्शन के अंदर, ये गलती मत करिएगा। तो आपको जो है अपना टाइटल को कॉपी करके डिस्क्रिप्शन में डाल देना है और जो भी हैशटैग है वो यहाँ पर जो है अपने टैग के अंदर भी उनको बिना हैशटैग लगाए अपने टैग के अंदर भी डाल दीजिएगा। तो ये दोस्तों दूसरा काम आपको करना है। तो वीडियो को अपलोड कैसे करना है उसके ऊपर मैंने पूरा ट्यूटोरियल बना रखा है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा और आई बटन में भी मैं लगा दूंगा और वीडियो का एंड स्क्रीन में मैं आपको दे दूंगा। और एक और चीज आप कर सकते हैं, अगर आप अपनी पुरानी वीडियो पर व्यूज बनाना चाहते हैं तो यहां पर एक ऑप्शन है रिलेटेड वीडियो का, ये दोस्तों देख सकते हैं। तो आप किसी पुरानी रुकी हुई वीडियो पर उसको यहां पर जो है ऐड करने के बाद अपनी पुरानी रुकी हुई वीडियो के अंदर यहां पर जो व्यूज वगैरह इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये काम भी आप दोस्तों जरूर से यहां पर जो है करिएगा। बाकी दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में, आशा करता हूं आपको सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। जो भी मैंने बताया उसको फॉलो करिए, 100% आपके शॉर्ट्स जो है यहाँ पर वायरल हो जाएंगे। और एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आपको शॉर्ट्स अपना जो है अपलोड करना नहीं आता है, सही से अपलोड करना जरूर से सीखिएगा। तो उसके लिए दोस्तों मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है, यहाँ पर भी आपको वीडियो मिल जाएगा। तो फटाफट से उस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेकर, एंड बाय बाय।